तो ये बहुत ही खुशी की बात है कि प्रभाकर जी ने बताया कि ये एक योगी मंदिर का निर्माण करने जा रहे हैं। पुनः हमारी समस्त मुस्लिम समाज की, हमारे साथ जितने भी लोग हैं उन सब की, बुद्धिजीवियों की, सर्व समाज की शुभकामना इनके साथ है। ये एक बेहतरीन कार्य करने जा रहे हैं और ये तो बिल्कुल तय है कि माननीय योगी आदित्यनाथ जी के कुशल शासन का नेतृत्व अगर संपूर्ण भारत के हर प्रदेश के जितने भी लोग हैं अगर उनको करें और वैसा मुख्यमंत्री मिल जाए तो वाकई ये जो परिकल्पना है कि एक राम राज, तो योगी जी ने ये करके दिखाया है। उन्होंने वो त्याग, वो लोगों के प्रति भेदभाव, उन चीजों को दूर करके उन्होंने ये दिखाया है कि मैं कुशल शासक के रूप में राम राज की स्थापना कैसे होती है। और ऐसे विशेष कार्यों के लिए, ऐसे चीजों के लिए अगर कोई संत महात्मा माननीय योगी जी यशस्वी मुख्यमंत्री जिन्होंने इस तरीके का कार्य किया है और उनको अगर उनके लिए अगर प्रभाकर जी कोई मंदिर बना रहे हैं तो ऐसा ये बहुत बेहतरीन
आप डोनेशन देंगे मंदिर में?
सहयोग करेंगे हम और हमारा समाज जरूर सहयोग करेगा और समाज हमारे साथ जितने भी लोग हैं सब मिलकर सहयोग करेंगे और पूर्ण रूप
कितने लोग रहेंगे आपके साथ?
से लगभग लगभग 50,000 मुस्लिम लोग रहेंगे जो अररिया जनपद से लेकर के हम अयोध्या आएंगे।
अयोध्या तो वैसे मठ और मंदिरों के नाम से जानी जाती है, लेकिन अब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के मंदिर के नाम से भी जानी जाएगी। धर्मनगरी अयोध्या में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का मंदिर बनने जा रहा है।
आस्था है Prabhakar Maurya जी का और ये परम भक्त हैं योगी आदित्यनाथ जी के, इसलिए वो इस प्रकार से 101 फीट की भव्य मंदिर बनवा रहे हैं।
उन्होंने उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी महाराज की 101 फीट का मंदिर निर्माण का बीड़ा उठाया गया कि आपका कार्य नेक है और आप ऐसे ही अनेक कार्य करते रहे धर्म के पक्ष में, सनातन संस्कृति के लिए। और वो योगी जी के प्रशंसक हैं, भगवे के प्रशंसक हैं, सनातन के प्रशंसक हैं। इसके नाते वो कार्य कर रहे हैं, इसके नाते हम लोगों ने उनको आशीर्वाद भी दिया।
संकल्प लिया जो पूरा करके दिखाएंगे, संकल्प लिया जो पूरा करके दिखाएंगे। मंदिर योगी जी का हम, मंदिर योगी जी का हम अब भव्य बनाएंगे। मंदिर योगी जी का हम अब भव्य बनाएंगे। संकल्प लिया जो पूरा करके दिखाएंगे, संकल्प लिया जो पूरा करके दिखाएंगे। मंदिर योगी जी का हम, मंदिर योगी जी का हम अब भव्य बनाएंगे। मंदिर योगी जी का हम अब भव्य बनाएंगे।
और यह मंदिर की जो लंबाई होगी वह लगभग 50 गुणे 50 यानी कि 50 लंबाई होगी और 50 चौड़ाई होगी। और इसकी ऊंचाई जो है वह 101 फीट उसकी ऊंचाई होगी। वहीं राम मंदिर 161 फीट होगा तो योगी आदित्यनाथ जी का मंदिर 101 फीट ऊंचाई होगी।
जय योगी बाबा, जय जय योगी बाबा, गोरक्ष पीठाधीश्वर, गोरक्ष पीठाधीश्वर, है मेरे बाबा, जय जय योगी बाबा।
अभी तक आपने मंदिर में सिर्फ भगवान की पूजा होती देखी होगी, लेकिन अयोध्या में एक ऐसा मंदिर है जहां मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की पूजा होती है। आज हम आपको दिखाएंगे अयोध्या से चंद किलोमीटर की दूरी पे जहां मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की नाम पर मूर्ति तो लगाई गई है, साथ ही साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की पूजा होती है। आप साफ तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से और यहाँ पे मुख्यमंत्री की ही पूजा होती है।
नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं आज तक, आपके साथ मैं हूं मलिका मल्होत्रा। क्या किसी शख्स के प्रति आपका प्यार, आपका समर्पण, आपकी श्रद्धा इतनी बढ़ सकती है कि आप उसे भगवान की तरह पूजने लग जाएं? जी हाँ, ऐसा ही कुछ उत्तर प्रदेश में देखने को मिल रहा है। उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का उनके एक प्रशंसक ने मंदिर बनवा दिया है। इस मंदिर का निर्माण कराने वाले Prabhakar Maurya कहते हैं कि जो राम का मंदिर बनवा रहा है, हमने उसका मंदिर बनवाया है। योगी आदित्यनाथ की महिमा भी निराली है, वो काफी पूजनीय है, इसी कारण हमने उनका मंदिर बनवा दिया है। भगवान राम की नगरी अयोध्या में श्री राम के भव्य मंदिर के निर्माण का काम गति पर है। इससे पहले ही अयोध्या से करीब 25 किलोमीटर दूर प्रयागराज हाईवे पर योगी आदित्यनाथ का मंदिर बनकर तैयार हो गया है। तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं, योगी आदित्यनाथ का मंदिर देखिए।
आपको प्रेरणा कहाँ से मिली मंदिर बनाने की?
देखिए, जिस तरह से प्रदेश में गुंडा राज, भ्रष्टाचार फैला हुआ था, पूज्य महाराज जी की उत्तर प्रदेश में सरकार बनी, जिस तरह से महाराज जी पूरे उत्तर प्रदेश में कार्य कर रहे हैं, उनके कार्य से मैं बहुत खुश हूँ और इसी खुशी में हमने एक संकल्प लिया था, उसी संकल्प को हमने पूरा किया है और पूज्य महाराज जी के नाम से श्री योगी मंदिर का हमने निर्माण करवाया है।
धर्मनगरी अयोध्या में कदम कदम पर मंदिर है। यहाँ भगवान श्री राम का मंदिर निर्माणाधीन है, लेकिन इसके साथ ही अयोध्या में एक ऐसी जगह भी है जहाँ यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ का मंदिर बनाया गया है, जिसमें बाकायदा सीएम योगी की प्रतिमा बनाई गई है। सीएम योगी के इस मंदिर का निर्माण Prabhakar Maurya ने किया है, जो सीएम योगी के प्रशंसक हैं। और इसकी वजह Prabhakar Maurya ने बताई। दरअसल उन्होंने संकल्प लिया था कि जो भी अयोध्या में प्रभु श्री राम का मंदिर निर्माण करवाएगा वो उसका मंदिर बनाएंगे।